हेलो दोस्तों, मैं हूं Akash Deep Verma, Hindi voice notes YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम लोग जैन धर्म के 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, काशी काशी के शासक थे अश्वसेन और इनकी पत्नी का नाम था वाया। इन दोनों से पार्श्वनाथ का जन्म हुआ था। अश्वसेन इक्ष्वाकु वंश से थे। पार्श्वनाथ का विवाह प्रभावती के साथ हुआ था। देखिए, पार्श्वनाथ जो कि जैन धर्म के 23वें तीर्थंकर थे। पार्श्वनाथ का जन्म 790 बीसी में हुआ था। जिस दिन उनका जन्म हुआ था वह दिन था पौष कृष्ण एकादशी। स्थान था बनारस। बनारस में पौष कृष्ण एकादशी को 790 बीसी में पार्श्वनाथ का जन्म हुआ था। लगभग महावीर स्वामी के जन्म के 250 वर्ष पूर्व पार्श्वनाथ का जन्म हुआ था। इसके बाद आने वाले तीर्थंकर हैं पार्श्वनाथ के बाद महावीर स्वामी, इसको हम लोग नेक्स्ट video में पढ़ेंगे। महावीर स्वामी के जन्म से लगभग दो 250 वर्ष पहले पार्श्वनाथ का जन्म हुआ था। इनके पूर्ववर्ती थे, मतलब इनके पहले के तीर्थंकर थे नेमिनाथ और इनके आने आगे वाले तीर्थंकर होंगे महावीर स्वामी। पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह था सांप और इनके जन्म के समय इनके शरीर पर सर्प चिन्ह था। पार्श्वनाथ के जन्म के समय इनके शरीर पर सर्प चिन्ह था और ऐसा कहा जाता है कि इनके जन्म के पूर्व इनकी माता प्रभावती ने सर्प का सपना देखा था। पार्श्वनाथ का प्रतीक वृक्ष है धातकी। पार्श्वनाथ का प्रतीक रंग है हरा। इन्होंने गृह त्याग किया था। पार्श्वनाथ जी ने गृह त्याग किया था 30 वर्ष की आयु में और दीक्षा लिया था। इनको केवल प्राप्त हुआ था, अर्थात ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। तिरासी दिन कठोर तप करने के पश्चात पार्श्वनाथ को ज्ञान की प्राप्ति हुआ था काशी में। देखिए, 30 वर्ष की आयु में इन्होंने गृह त्याग किया, उसके बाद तिरासी दिन की कठोर तपस्या के पश्चात इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई काशी में। इनके प्रथम अनुयायी थे इनकी पत्नी प्रभावती और इनके अनुयायियों को श्वेत वस्त्र धारण करने की अनुमति थी। पार्श्वनाथ के अनुयायियों को श्वेत वस्त्र धारण करने की अनुमति थी। देखिए, पार्श्वनाथ को मोक्ष प्राप्त हुआ श्रावण शुक्ल सप्तमी को। स्थान था सम्मेद शिखर और सम्मेद शिखर ही इनका तप स्थान भी है, सम्मेद शिखर, जो कि जिला गिरिडीह झारखंड में पड़ता है। देखिए, पार्श्वनाथ ने चार महाव्रतों का प्रतिपादन किया था। पहला है सत्य, हमेशा सत्य बोलना। दूसरा है अहिंसा, सर्वा इस पर उन्होंने सर्वाधिक बल दिया, हिंसा न करो करके। तीसरा है अस्तेय, अर्थात चोरी न करना। चौथा है अपरिग्रह, अर्थात संपत्ति का अर्जन न करना। सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह, इन चार महाव्रतों का प्रतिपादन पार्श्वनाथ के द्वारा किया गया। तो इस video में हम लोगों ने पार्श्वनाथ के बारे में पढ़ा और आने वाले video में हम लोग महावीर स्वामी के बारे में पढ़ेंगे। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।